तो फाइनली धूंड लिया आपने हां मुझे उम्मीद थी धूंड लोगे आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा अगर आप इन को लिखना चाहते हो या फिर याद करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्टर में मैंने पीडियाफ का लिंक दे रखए हैं आप जाके उसको डाउनलोड कर सकते हो चलब अभी शुरू करते हैं मैं हूँ अजे और आप देख रहे हैं इसका chapter मैंने आपको already करवा दिया है तो आप उसको जा के देख सकते हो चलो भी देखते हैं क्या है question answer तो यहाँ पर हमारे पास में पहला question आ रहा है तो मतलब यह पूछ रहे हैं जो लेडी थी जो घर में थी है ना तो क्या मतलब उसको पहले सक हो गया था डाउट हो गया था उसके लेडी के ओपर की हाँ यह थी या फिर नहीं है तो उसके बारे मैं आपको यह बताना है तो शुरुवात में तो इसको डाउट हुआ है नहीं था औरेंस दैन्वी को डाउट कब हुआ था डाउट जब हुआ था जब उसके घर में पूलिस आई पता लगा कि हाँ यह तो मतलब थीप था तेरे साथ ही स्कैम होगा थीप को थीप नहीं लूट लिया ऐसा उसको बाद में पता लगा था और आपको कब अहसास हुआ यह भी पूछ रहे हम से तो हमें कब अहसास हुआ हमें भी उसी टाइम पर पता लगा पहले कहां पता लगा था में भी दूसरा कोछ सना रहा है तो वो जो मतलब यहां में पूछ रहे हैं जो लेडी आई थी उपर से उतर के तो वो जो है उसको ट्रस्ट दिला देती है को कि वो उसकी ओनर है उस घर की तो उसको फिर भी मतलब इतना ट्रस्ट दिला दिया ओर उसके बाद भी मतलब और उसके उसकर होटु pł्र सकती है तो ऐसा क्यों नहीं हुआ है यह पूछले इंद में पूरि पूछ दो अब सब्सक्रक्राइब द्रेति सहाइम शावास होते हैं कि डर जाते हो एक तमसे लेकिन अइसा कुछ होता नहीं होगा वह जिए से मेरा घर हो पूरी चोड में आई हुई थी तो अभी उसको क्या सब होगा नहीं हो पाया इसलिए तो तीसरा कुछन देखो अच्छा इंसान था लेकिन होनेस्ट नहीं था क्योंकि वह हर सीजन एक पार चोरी जरूर करता था और तकड़े वाली चोरी करता था उसको एक टीपिकल थीप यानि मतलब चोर के रूप में क्यों नहीं बताया क्योंकि वह हर समय चोरी नहीं करता था वह एक सीजनल चोर था एक की चोरी करता था पूरे साल के अंदर और अच्छी खा सी उसी में आराम से बैटके खाता मचे में प्लानिंग अच्छी थे ना उसकी फिर भी वह गलती कर बैठा है यहां पर मतलब अपने करियर में पहली बार उसने ऐसी गलती कर लिया है उसने कहां गलती की थी और क्यों की थी तो पहला तो उसको पता होना चाहिए था कि जो बाहर गए हुए वह कौन है कैसे दिखते हैं उसके बारे में उसने कोई आइडिया नहीं लगा है लेकिन वह लेडी आती है बोलती है कि मैं तो इस घर के ओनर रूम और वहीं पर स्कायम हो गया इसके साथ में फिर तो यह था आपका आगे भी है कुछ टाक अबाट इ यह वह क्या वह सही है या फिर गलत है या फिर उस चोर को जो मह लगा जो लेडी ती उसको सजा मिली ती यह नहीं इसको नहीं लेकिन अब क्या कर सकते हैं भाग गई तो तो दूसरा को सनारा है डू तो चलो इस question को छोड़ो ये काम का question नहीं है ज्यादा important भी नहीं है ठीक है as usual जो normal सा question है ये तो आप से पूछ रखा है कि आप क्या मतलर अब उसके साथ में उसका साथ दोगे तो आप अपनी राय दे सकते हो अभी जो है क्या होता है आपको सीक्रेट फॉर्मूला बताऊं तो जो आपकी ये बुक है ना ये बुक है आपकी के अंदर आपको कुछ question मिलते हैं चार या शाय कुछ मिलते हैं चोटे-चोटे के क्लाइनों के और वही question ज्यादा तर आते हैं बागी मैंने important question अलग से बता रखे हैं पहले इन questions को कर लेते हैं बागी बाद में बात करें important की इन questions को समझा देता हूँ तो पहले जो एक बक्से से में आया था पहला पार्ट है जो इनका तो उसमें देखते हैं को उनकों से question है वो क्या collect करना पसंद करता था बताव आप वो क्या collect करना पसंद करता था expensive books दूसरा question है why does he steal every year वो हर साल चोरी क्यों करता था क्यों करता सार साल चोरी ताकि उसका काम चल सके और काम कौन सा चलाना तुसको उसको सिरफ books खरीदने का सोख था वो भी expensive books तो उनके लिए वो चोरी करता था पहला को दूसरे पार्ट का पहला को सना रहा है who is speaking to horanze danby horanze danby से कौन बोल रहा है वो एक लेडी थी जो बात कर रही थी उसके न तो यहां पर देखो कैसे आपको अंसर बहुत आसान होते वह से लिखना अथी पी speaking to horanze danby she is young lady who possesses to be mistress of the suit over grains ठीक है उन्तलब घर की मालकी में बता रही थी अपने आपको दूसरा पार्ट है दूसरा को सनेश में who is the real culprit in the story तो real culprit यानि की real जो थीव था या फिर real जो गुनहागार था वो कौन था सली में तो वो कौन था वो लेडी थी तो अब यहां पर यह तो हो गया आपके question answer जितने वीते chapter में अंदर बाहर सारा हो गया अभी बात करते हैं थोड़ा important questions की important question इस chapter से आपके कौन कौन से आ सकते हैं देखो lady का question जरूर आएगा ज्यादा तर चांस रहेंगे lady का question आने का lady का question कैसे आएगा या तो आपसे जो इन्होंने बता रखा है बाकि आप पढ़ लेना अच्छे से मैंने लिख भी रखा है important questions की में तो यह जो है इसको अच्छे से याज कर लेना इस question को character sketch of lady ठीक है और उसके अलावा जो है आप यहां पर देखते हो इन बिल्ट question जो अंदर आते हैं चैप्टर के मैंने आप उसे दो ही question है छोटे छोटे एक तो हो रहां डेन्बी को क्या collect करना पसंद था वो था expensive books और वो हर साल चोरी क्यों करता था उन expensive books को खरीदने के लिए देखो एक ही ज्यादा पढ़ा नहीं है ना दोनों question हो गए आपके उसको पसंदा expensive books और उनहीं को खरीदने के book से ज्यादा नहीं आते और chapter है तस तो हर chapter के हिस्से में एक एक question नहीं आता बराबर से नहीं आता एक question भी तो उसके लिए मैंने जो है हर बोर्ड के analyze किए papers तो आप कौन से बोर्ड से जुरूर से comment में बताना और बताना की मतलब यहां पर मतलब कितने नंबर की आपकी यह book आती है तो हमें ज्यादा एडिया मिले क्योंकि मैं मेरे पास अभी इसी का स्लेवस है मुझे ज्यादा अधर स्टेट्स का नहीं पता कि कहां कहां आपकी यह book चल रही है इंडिया के अंदर कुछ में अलग बोर्ड है कुछ का अ सब कुछ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा ज्यादा कुछ दिक्कत आपको नहीं पड़ेगी मैंने important question की वीडियो बना रखी है जिसके अंदर मैंने पूरी book के important questions बता दिये हैं पिछले chapters के पिछले सालों के questions papers को analyze करके तो उसको देख लेना बहुत काम आजाएग और आसानी से आप इस book को revise कर सकते हो तो बस यहीं था वीडियो में मैं cover करने वाला हूं class 8,9,10,11 और 12th class की सभी subject सी वीडियो अगर आप मिस्त नहीं करना चाहते तो इस तरह में subscribe का button है subscribe कर लो साथ में घंटी आएगी उसको दबा देना ताकि कोई भी update आपसे छुटने न आपए